नमस्ते, जय श्री राम। भारतीय नववर्ष की आप सभी को, हम सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। 31 दिसंबर की रात्रि को हम सभी नए साल मनाने की शुरुआत करते, आरंभ करते हैं और हम जानते नहीं वो नया वर्ष उसके वैज्ञानिक कारण क्या है, उसके सांस्कृतिक कारण क्या है या उसके भौगोलिक क्या का, कारण क्या है, हम सब नहीं जानते हुए भी उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, रात तक जगते हैं और सुबह आके सो जाते हैं और 10 दिन पहले से मनाने की तैयारी करते हैं। मंदिरों में जाते हैं, हम डिस्को में जाते हैं, पब में जाते हैं और ना जाने क्या-क्या करते हैं, परंतु हम अज्ञानतावश या किन्हीं कारणों से अपने ही नववर्ष को भुला दिए और हम नहीं मनाते हैं। हमारा नववर्ष vikram samvat चैत्र मास के शुक्ल प्रतिपदा के दिन से शुरुआत होता, आरंभ होता है। इसका वैज्ञानिक कारण है, इसके सांस्कृतिक कारण है, इसके धार्मिक कारण है और बहुत कारण है जिस कारणों से, जिन कारणों से आपको भारतीय नववर्ष मनाने चाहिए। इनके मनाने के कारण मैं आपको बताता हूँ। आज ही के दिन ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना की थी। आज ही के दिन भगवान श्री राम का राज्याभिषेक हुआ था और आज ही के दिन विक्रमादित्य के भी राज्याभिषेक हुए थे। युधिष्ठिर के भी, जो धर्मराज युधिष्ठिर जिसे हम कहते हैं, उनका भी राज्याभिषेक आज के दिन ही हुआ था। यदि हम बात करें सिंधियों के भगवान की, जिनको झूलेलाल कहते हैं, उनका भी पदार्पण आज ही के दिन हुआ था। और जिनकी संस्था पूरे 100 देशों में कार्य कर रही है, जिसको हम संघ और आरएसएस के नाम से जानते हैं, उनके संस्थापक डॉक्टर केशवराव बलिराम हेडगेवार का जन्मदिन भी आज ही के दिन से शुरू होता है। तो मैंने बताया कितने सांस्कृतिक, भौगोलिक और धार्मिक कारण भी है जिन कारणों से हमें अपने भारतीय नववर्ष को मनाना चाहिए। ये भारतीय नववर्ष, हिंदू नववर्ष और प्राकृतिक और वैज्ञानिक नववर्ष भी यही है। प्राकृतिक नववर्ष का एक आप तथ्य देखें, देखें हमारे आसपास कोई बड़े लोग आते हैं तो हम पूरे एरिया को या अपने आसपास रहने वाले जगह को अच्छे से सजाते हैं, साफ सुथरा रखते हैं और जब वो व्यक्ति आता है तो हम कितने प्रसन्नचित्त रहते हैं। तो इस नववर्ष को मनाने के लिए पूरी प्रकृति और विज्ञान सजाता है अपने आप को। आप बागों में चले जाएं तो चारों ओर आप फूल ही फूल खिले हुए देखेंगे, आप खेतों में चले जाएं फसलें लहलहाते हुए देखेंगे और आप नदियों को देखें तो कल कल बहती हुई नदियां, ऐसा मानो प्रतीत हो रहा है कि सब कह रहे हैं, प्रतीत हो रहा है कि आओ भारतीय नववर्ष की शुभकामनाएं एक दूसरे को दे और प्रकृति विज्ञान एक दूसरे को भारतीय नववर्ष की शुभकामनाएं दे रहे हैं। हम क्यों पीछे रहे और हम ये क्यों सोचे कोई हिंदू है, कोई मुसलमान है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, सब है तो भारतीय।
भारतीय सब, जब हम भारत की बात करते हैं तो भारतीय सब कॉन्टिनेंट यानी कि भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, ये सभी एक भारतीय सब कॉन्टिनेंट है। और भारतीय सब कॉन्टिनेंट में रहने वालों की भी जब ये विदेश में रहते हैं तो कोई बांग्लादेशी नहीं बताना चाहता, कोई पाकिस्तानी अपने आप को नहीं बताना चाहता, सब अपना, अपनी आइडेंटिटी भारतीय बताते हैं। तो जब भी आप किसी से मिले, हिंदू से मिले, मुसलमान से मिले, सिख से, ईसाई से मिले, आप सबको भारतीय हिंदू नववर्ष ना भी बोले, हो सकता है किसी को आपत्ति हो, परंतु भारतीय नववर्ष बोले, वैज्ञानिक नववर्ष बोले, प्राकृतिक नववर्ष बोले। हम जब 31 दिसंबर की रात को जब हम नए साल को मनाने का शुरुआत करते हैं, उस दिन तो हम किसी को हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई नहीं ढूंढते। हम सब एक दूसरे को मैसेज भेजते हैं, सब एक दूसरे को गले लगा लगा के हम बड़े जोर से हर्षोल्लास के साथ कहते हैं कि नववर्ष, happy new year, happy new year. परंतु जब भारतीय नववर्ष है तो उसमें क्यों सोचना, सबको भारतीय नववर्ष को गर्व से दिए। और ये हमारे एक दूसरे को जोड़ने का कारण हो सकता है, हिंदुओं को मुसलमान से जोड़ने का हो सकता है, सिखों को ईसाई से जोड़ने का कार्य हो सकता है, और बहुत बड़ा कारण हो सकता है जिससे हम एक दूसरे से सबको जोड़ सके। हमारी धार्मिक पहचान कुछ और हो सकती है, सांस्कृतिक पहचान तो एक ही है, देश तो एक ही है, जहाँ जो हमारी मातृभूमि है वो एक ही है, और उसकी संस्कृति और उसका नया वर्ष भी एक ही है, जैसे हम vikram samvat भी कहते हैं। और वही vikram samvat आज के दिन चैत्र शुक्ल प्रतिपदा के दिन से आरंभ होता है। और हम एक दूसरे को बधाइयों देने से, बधाइयाँ देने से कहीं न चूके, सबको बधाइयाँ दें। और जब सबसे बड़ा एक कारण देखते हैं तो आज ही के दिन नवरात्रों का आरंभ होता है, जिन नवरात्रों में हम माता रानी की पूजा करते हैं। जब हम बात करते हैं संकल्पों की, हम बड़े-बड़े रेजोल्यूशन ले, रेजोल्यूशन लेते हैं 31 दिसंबर की रात को, और वो रेजोल्यूशन कभी किसी का कोई पूरा ही नहीं होता है, क्योंकि ना हमारा तन शुद्ध होता है ना मन शुद्ध होता है। हम लोग आसपास आपने देखे होंगे शराब के नशे में डूबे होते हैं, और वो एक रेजोल्यूशन लेता है कि आज से मैं ऐसा करूंगा, आज से ऐसा नहीं करूंगा। और जब वो आप नशे में होते हैं, रात्रि को लेते हैं, तो संभवतः निशाचर लोगों का कभी कोई सपना पूरा ही नहीं होता है, कभी कोई रेजोल्यूशन पूरा ही नहीं होता। आप अपने रेजोल्यूशन को पूरा करना चाहते हैं तो आज के दिन आप लीजिए कोई भी रेजोल्यूशन, आज के दिन कोई संकल्प लीजिए, देखिए वो पूरा कैसे नहीं होता। उसको पूरा करने के लिए आप नहीं, पूरी प्रकृति आपके साथ लगी होती है कि आपके रेजोल्यूशन के, आपके संकल्प को पूरा करेंगे ही करेंगे। आप माता रानी की पूजा की तैयारी कर रहे होते हैं, तन शुद्ध होता है, मन शुद्ध होता है। आप सर्दियों में नहीं नहाने के कारण से गर्मियों में नहाने लग जाते हैं। तन और मन जब शुद्ध होता है और उस दिन आप कोई संकल्प लेते हैं तो कहते हैं ना, तन मन की शुद्धि के साथ आप कोई संकल्प लेते हैं तो कोई उसे रोकने वाला ही नहीं होता, अपितु आपके साथ साथ पूरी प्रकृति उस संकल्प को पूरा करने के लिए लग जाती है। तो आज के दिन आप संकल्प लीजिए ना, माता रानी के सामने संकल्प लीजिए, आप मन में संकल्प लीजिए, मैं ये कार्य करना चाह रहा हूँ, मैं ये अनुष्ठान करना चाहता हूँ। देखिए आपका वो संकल्प पूरा होता है या नहीं। आपके संकल्प भी पूरे होंगे, आपके इच्छाएं भी पूरी होंगी।
बस आवश्यकता है अपने हिंदू नववर्ष को पहचानने का। मैं ये कभी नहीं कहता हूँ कि 31 दिसंबर की रात को हमें नया साल मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए, उसका कोई विज्ञान हो या ना हो, परंतु हमारे अपने नववर्ष का बहुत बड़ा विज्ञान है, बहुत बड़ा भूगोल है, बहुत बड़ी प्रकृति है, बहुत बड़ा धार्मिक तथ्य है, जिन कारणों से हमें अपने नववर्ष को मनाना चाहिए। आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। साथ के साथ मैं एक बात आपको बता दूं, मेरे वीडियोस पे आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं जो मेरा मनोबल बहुत बढ़ाता है आप लोगों के सामने ऐसे विषय लाने के लिए। इसी वीडियो के साथ साथ अब हम नवरात्रों की ओर जाएंगे और अगले वीडियो में आपके लिए रखेंगे कि नवरात्रों का जो हम उपवास करते हैं उसका वैज्ञानिक कारण क्या है, उस नवरात्रों में यदि हम उपवास रखते हैं तो हमारा शरीर में कोई बदलाव होता है, हमारे मन में कोई बदलाव होता है, हमारे आस पड़ोस में कोई बदलाव होता है या नहीं, हमें किस प्रकार से उपवास रखना चाहिए, हमें किस प्रकार से पूजन करना चाहिए, इन विषयों पे वीडियो आते रहेंगे। नमस्ते, जय श्री राम।